पर ओदे हत्च भी कोई बाली जादी पावर नहीं सी, दरबारी दे सेनापती जो केंदे सन बाश्या ओही करता सी मर हटे ते अंग्रेज ए दोवे ही किसे ना किसे दरण दिल्ली ते कबजा करना चोंदे सन क्योंकि ए दोवे जान चुके सन के मुगल राज कमजोर हो चुक्या है दिल्ली जितन दा इस सुनेरा मोका है एसली फिर सन 1783 नू मरटे ने दिल्ली ते हमला करके लाल किले ते कबजा कर लिया ते जोदो इस कल दा पता अंग्रेज जर्नल अक्टर लोनी नू लगया तो ओवे एक पारी लाम लश्कर लेके दिल्ली वल नू तुर पया क्योंकि ओजान दे सन के मरटे की नेक पाणी छन ते उननो असानी नलहराया जा सकता है जोदो मरटे नू अंग्रेज जान एक वड़ी फोज लेके चड़ाई कर दिया हूंदा पता लगया तो ओडर दे लाल किले छटके ओथो पाज गये तद शालम ने सोचा के हून मरटे दा तो चले गए हन ते जे इंग्रेज जान आके कबजा कर ले ता गलता हो दी ओओ ही रहेगी हून मैनू बचंदा एक मोका मिलया है मैनू कोई न कोई उपराला जुरूर करना चाहिदा है तद वजीरा ने कहा के हूनता बचंदा सिर्फ इक कोई तरीका है के सिक जर्नेल सरदार बगेल सिंग जी नू मदद दी गुहार लगाई जावे इसलिए फिर बाजशा शाह अलम ने अपने दरबार दे तेन मुख सला करानू पेज के सरदार बगेल सिंग जी नू ओना दी मदद करन दी बेंती की थी लोड पैन ते हर किसे दी मदद करना एस इदांता दसम पिता ने सिखा नो गुरती विज दिता होया है इसलिए सरदार बगेल सिंग जी ने पिछले मुखल शाशकांदे की ते सारे जुल्मानू पला के शाह अलम दी मदद करन दा फैंसला की था पर सरदार भगेल सिंग जी कौन सन पूरे पार्त ते राजकरन वाले मुगल बाजचाने देश्टे सेंगडे राजियां ते जिरनेला नुछाट के आखर एना नुछी मदद देली क्यों चुणियां आओ पहला ए जाणियें सरदार भगेल सिंग जी दा जनम तरन तरन जिले दे चंबाल पेंड दे ता लीवाल जट परवार वेच्छोया सी छोटी उमर तो ही ओ कारबार चाड़के पंत दी सेवाले दल खालसा वीच चामिल हो गए सन ते जदो क्रोडा सिंग ये मिसल दे मुखी सरदार क्रोडा सिंग जी एक लडाई विच अकाल चलाना कर गे ता सरदार भगेल सिंग जी दी काबलियत नुदेख दे होई उनना नुद क्रोडा सिंग ये मिसल दी कमान सौंपी गई हौली हौली सरदार भगेल सिंग ने उत्तर पार्त दे एक वड़े से ते अपनी तक कैम कर ले जलंदर तो लेके गंगा यमना ते करनाल तक उनना दे कोड़या नू रोकन वाला कोई नहीं सी कुरोडा सिंग्या मिसल दे 12,000 कोडस वार हर समय उनना दे नाल रेंदे सन सरदार भगेल सिंग जी ने अपनी कथिनी नू पूरा कर दे हुए एक वड़ी फोज ते लाम लशकर लेके दिल्ली वल चाले पा दिते सरदार भगेल सिंग जी दा खौफ एना सी के जोदो अंग्रेज जर्णल लू ओना दे उन दी खबर मिली तो ओना दी अग्ये वदन दी हिम्मत ही नहीं होई ते ओ अधे रातों ही वापस मुड़ गए ते जो तो शाल अमनों एस गल दा पता लगया कि होनों मरटे दे अंग्रेज दो मादा खत्रा टाल गया है तो उस दे नियत बैमान होगी उसने सुचा के कि ते होन सेख्या के मेरे रास्ते कबजा ना कर लें इसलिए उसने दिल्ली वल वद रे सरदार भगेल सिंग जी नू एगल बड़ी ही गल्त लगी कि तो अडेस ने है ते ही में अपना सारा लामलश्कर लेके दिल्ली आ रहा सी ते होन अपना कम निकल दे सारही तुसी अइनी शित्ती रंग बदल लेया मेरी अइनी वड़ी फोज दा अइने दें दा खर्च कौन देऊगा तुसी इस फोज द नजी ता फिर सानू इन मजबूरन हमला करना ही पोगा ओना समया ते हार वड़े शहरं दे बार उच्चियां उच्चियां कंदा हुं दियां सन्द न न कर नालतो तुरं लGयात सरदार बगेल्संग जी ने सरदार जसा संण अलू वालीया ते सरदार जसा संग रामगड़ी अनुवी दिल्ली पोंचन लई सुनेहे पेजेसन तेहुन ओ दो में वी अपनिया फोजन लेके आके पसरदार बगेल सिंग नाल रल गएसन जसा सिंग अलू वालिया ने किहा के जे शालमने सारे द्रवाजे बंद कर देते हन ता कोई गलने सेक अपनारा आप बनोना वी जान एक वड़ा द्रक्त कटवाया गया उसता तना अगो पैंसल वंगो तिखा करके सिखा ने उसनाल शेर दी कंद ते चोट करनी शुरू की ती कुझ कंटेंदी में थी रंग लेई ते शेर दी कंद विच एक मोरी कड़ दिती गई जिस विचो एंटर होके सारी तीहजार दी फ नहीं होन दिती ते उते शांदर गेट दी उसारी करवाई जिसनु अज दिल्ली दा मोरी गेट केहा जन्दा है पाम एक खाल से फोज दी गिंटी तीह जारी सी फेर में मुगला ने कुछ छोटियां मुटियां चडपा तो बाद ही आत्थ कड़े कर दिते पर शाल अमनू फ अत्मी जी न किती जावे सिखने ओन नाल दिल्ली दी आम जन्ता ने वी सुख दा साले आ सी क्योंकि मरट्याने ते ओंदे आम जन्ता नाल लुटको शुरू कर दिती सी ते शालम दे राजविच वी गैर मुसलम जन्तान बहुत ज़दा तंग किता जान्दा सी पर सिखने र कि दिल्ली दा पाशा सरदार जसा सिंग अलु वालियानों ही बनाया जावे पर एस गलते जसा सिंग रामगडिया सहमत नी सन उन्ना दा मनना सी के खाल से ते राजविच कोई मनुख तक ते किवे बैठ सकता है ए जगाता गुरू सहीब दी है एस गल विच जदो जसा सिंग अलु वालियाने भी हमी पर दिती ता सारे सहमत हो गए इस तो बात उना खाल से दी आन बान ते शान छिरी निशान साइब नू लाल के ले ते चुला दिता हुणवारी सी बादशा दे तकत दी सिक चोंदे सन के कुछ एहो जा किता जावे के रंदी दुनिया तक याद रव आया सी सिखा ने ओस तक दिक वड़ी सिल पुट के कोड़ियां दे मगर पा दिती ओ इधा सिक सिल चार वड़ियां तोपा दे कुछ हो और कीमती समान गड़ियां ते लाद के सरदार जसा सिंग रामगडिया अमरेसर सहिब ले आए आए आज वी ओ सिल इते रामगडिया अठा होके किले नूँ वापस लेंड ली इसला कर रहा है तद एक स्याने ने इसला दिती के लड़के या तकेशाई नल तापा सिखा तो नहीं जित सकते हां शांती दे राजी नम इनल जरूर कोई रा कड़िया जा सकता है पर राजी नम करोंली हमेशा एक वचोलिया दी ल वाल्टन समरू नल करवाया सि जोके स्रदाना रियासत दे राजे दा एल कार सि ते राजे दी मोत तो बाद ओर रियासत दा मालक बढ़ गया सि अपने पती दे नाम ते ही उसने अपना नाम चेंज करके बेगम समरू कर लिया सि सिख राज दे समय एक देने अपने पेक्या नू मिलन पालकीच बैड के दिल्ली आ रही सि जिसनों मुसलिम पेस वाले नोकरा ने चुक्या होया सि तद कुछ सिंगा दी नेजर एना ते पही ओस समय हिंदू डोलिया नू एसे दरा पालकीच ही लजाया जान्दा सि ते सिख सिखा ने उन्हों रुकना चाया तो नोकर डोली छटके पाज गए एक पर जुदो सरदार बगेल सिंग जी नू मिली तो उन्हा ने हुकम किता के नोकरा नू लब के लिया आए जावे ते पांज सिक कोड़ स्वार नाल जान ते इस बीबी नू सरखत ओधी मंजिल तक ते पेटा करके सरदार बगेल सिंग जी दी तरम पैन बन गई बेगम समरू एक लाइक ते रोशन दुमाग वाली ओरत सी उसने वोल्टन नल रेंदियां अंग्रेजी फ्रेंच कोड़ स्वारी राजप्रबंद सब कुछ सेख लिया सी ते कुछ साला बाद जो वोल्टन दी मौत हो गई ता राजप्रबंद दी बागडोर उस दे हत्वी चाह गई समरू बहुत दूर दी सोचती सी उसने अंदाजा लाले आसी के अंग्रेजां दा प्रभाव दिनों दिन वद्धा जा रहे हैं ते अग्गे चलके उसनों भी जरूर तंग करन गे इस लही फिर उसने मुसलिम तो इसाई मत तारण कर लिया ते अंग्रेजा नाल हमेशा ही नर्म रुख अपना के रख्या उसने अंग्रेजां दे कैंड ते कई चर्चां दी उसारी भी करवाई ऐसी नित्ती दे चल दियां अंग्रेजा ने कदी वी उसनों तंग नहीं किता ते अपने मरन तक शुसने अपनी र्यासत ना राज कीता सृदार बगेल सिंग जी दी तरंपैन होण कर के शालम समरू तो ही अंतिम उमीद सी बेगम समरू राजी नाम करोणली स्रेजार बगेल सिंग जी कोल गई थे कुछ कंटेंडी मीटिंग तो बाद अपनि ये कुछ श्रता मनवा के सिक दिल्ली वापस शाल अमनू संपनली त्यार हो गए इन्ना चो पहली शर्थ सी के सिखन देता असीक स्थाना दी निशान्दी करके ओ ते गुरुता मदी उसारी करवाई जाओगी राजनू चुंगी ते टेक्स तो जिन्नी वी आमदन होगी ओदा साथी संती प्रसेंट यानिकी रुपिया चो छे अन्ने सिखन दिता जाओगा ते जिन्ना चेर गुरुता मदी उसारी दा कम पूरा नहीं हो जन्दा चार हजार सेक दिल्ली विच्छी रेंगे एस तो अलावा सिखन नू फजूल दिल्ली ओन दी खेचल पहुन लई शालम नू तिनलाख खुर्पे जिर्माना वी पर ना पाऊगा कुजी तहास कर इस फैंसले नू सिखन दी बहुत वड़ी पोलदास देहन पर असल विचे एक समझदारी पर फैंसला सी दिल्ली ते राज़दा मतलब से की पूरे पार्त नू कंट्रोल करना जिस ते लिए लखां दी तदाद विच फोज जर्नेल ते नीतिमान लोग चाहिदे सन कल्लू कार्यां ते जंगा तो बाद एन्नी दा सिखां दी टोटल पोपुलेशन भी निबची सी इस से लिए फिर सिखा नू एसम जोता करना पया ते हुन शुरू होया गुरू करांदी उसारियां लई सही थावा दी निशान देई दकम पर एकम भी एन्ना सोखा नही सी इस देली पूरी दिल्ली विच एलान करवाया गया के सही थावा दसन वालयानों पारी इनाम दिते जानगे अंदा मुगल दी तरती ते एक 125 साल दी बुजुर्ग औरत सी उसनों शिर्गुर ते एक बादरजी दे शेहिदी वाले स्थान दा पता सी ओ बचपन दो ही इसनों देख दी आ रही सी पहला उस दा दादा ओथे जोच जगोंदा सी फेर उस दी मा ते फेर उसने आप पूरी जिंदिकी ओथे जोच जगाई सी ओस बुजुर्ग बिबीनु मंजे दे बठाके ले अंदा गया, ते उस दी निशान देई ते गुर्दवाराशीरी सीसकंद सहेब उसारे आ गया बाकी गुरुता मादी जगा लबन विच कोई खासी दिक्कत नहीं आई क्योंको बंगला सहेब दी जगा देता राजा मिरजा जय सिंग दा बंगला पहला ही मोजोद सी गुर्णानक सहेब दे प्याऊवाली थानते ओपुराना खूँ ते मजरू टीला पहला ही निशान दे लई मोजोद सन पर सब तो वद मुश्कल गुर्दवारा शिरी रिकाब गंच सहब दी जगा लबनते आई जिते पाई लखी शाव नजारा ने अपनी हवेलीनू लंबू लाके नौवे पाच्छा दी देदा अंतिम संस्कार कीता सी ए अवाद जदो एक बुड़े फिकीर दे कन्ना विच पई ता ओ आके सरदार बगेल सिंग जी नू मिला ते कैन लगा के मैंनू पता है कि ओ केड़ी जगा है पर ओ तो अनू नहीं मिल सक दी क्योंकि होते हुने एक मस्जिद बन चुकी है सरदार बगेल सिंग जी ने क्या के तो अडिगल ते किमें यकीन कर लेए फकीर ने क्या के जदो तुसी ओस मस्जिद दा फर्ष पुटोंगे ता थलियो गागर जुरूर निकलूगी जीदेच गुरू सहीब दे फोल ते अस्थियां पाके लकीशा वंजारा जीने तर्थिविश दब दिते सन फर्ष पुट्टे आ गया गागर ओते इसी एसलिए फिर उस थाते गुरुद्वाराशीरी रिकाब गंद सहीब दी उसारी करवाई गई सो एसे सिख्ण दी मानियोग दिल्ली फते दे गुरू करां दी उसारी दा इतास जे तुसे सच मुझ अपने तर्मिनल प्यार कर दे हों ते अपने इतास नों समणा चोंदे हों ते इस विडियो नों वत तो वत शेर जरूर करे हो